देखिए, ये लालू जी की जीत है, बिहार की जनता की जीत है और ये हम लोगों का शुरू से ही मुद्दा रहा है और इसको अंतिम जो है आप कह सकते हैं मुकाम तक हम सब लोगों ने पहुंचाया है और इसमें सभी दलों ने हम लोगों के मांग पर समर्थन देता है। इसके लिए सभी लोगों को हम लोग धन्यवाद देते हैं और एक ऐतिहासिक कदम हुआ और ये गरीबों के लिए, वंचितों के लिए, शोषितों के लिए, जो अंतिम पायदान पे जो लोग हैं, जिनको मुख्य धारा में लाना है, ये बेहद ज़रूरी था ये काम करने का। अब आपके पास साइंटिफिक डेटा होगा तो साइंटिफिक डेटा होने के बाद आप तय कर सकते हैं कि कौन-कौन लोग जो है छूटे हुए हैं, किन-किन लोगों के लिए, जातियों के लिए क्या-क्या काम करना है। तो ये सारा फिगर जब रहेगा तो हम लोग उस हिसाब से योजना बना के काम कर सकते हैं।
लेकिन बीजेपी के अंदर ही कई नेता सवाल उठा रहे हैं कि बिहार में अभी इतनी दिक्कतें हैं, विकास नहीं हुआ, आप भी मानते हैं, सब कुछ है, इसमें जातीय जनगणना इतना जरूरी क्यों है? इतने चौबीस घंटे के अंदर बैठक हुई, पास हो गया।
नहीं नहीं, आपको एक बात समझना पड़ेगा, ये योजना बनाने के लिए, नीतिगत योजना फैसले लेने के लिए 500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। लेकिन आप बताइए, जहां हजारों करोड़ का प्लेन खरीदा जाता है, जहां 1100 करोड़ का बीजेपी दफ्तर है, ये फिजूल का खर्चा नहीं है। ये विज्ञापन में 5000 करोड़ का खर्चा, ये फिजूल का खर्चा नहीं नजर आता। और जहां नीतिगत फैसले लेने हैं, जहां हमारे पास डेटा होगा, कलेक्शन होगा, उस हिसाब से हम वेल प्लान्ड वे में हम स्कीम रन कर सकते हैं, जो डाउन ट्रोडन जो है, जो पॉवर्टी लाइन के नीचे है, जो सोसाइटी अंतिम पैदान पे है, अगर उसको हम फायदा पहुंचाएंगे, लाभ पहुंचाएंगे। अब मान लीजिए आपके सर में दर्द हो रहा है और आपको अभी पेट के दर्द का गोली दिया जा रहा है, तो सर का दर्द तो ठीक नहीं हुआ। अब आपको तो पता चलेगा ना कि भाई वाकई में दर्द जो था वो सर में है, तो सर के दर्द की गोली आप खिलाएंगे। तो ये काम है, तो बढ़िया काम हुआ।
लेकिन
इससे तो जो फिजूल खर्ची जो अब तक हो रहा था, जो जगह पे नहीं पहुंच रहा था, अब वो जगह पे पहुंचेगा।
भी आ, आपके ही आ, मतलब जो सबके सहमति से हुआ है, बीजेपी भी था, लेकिन बीजेपी के मंत्री अब कह रहे हैं कि जब ये हो ही रहा है तो साथ साथ में जनसंख्या नियंत्रण पर भी आ, सोचा जाए।
ये सब बातें आगे चलती रहेंगी, क्या होगा नहीं होगा। हम लोग तो कई दिनों से जो है इस चीज को लेकर के हम लोग पहल कर ही रहे हैं। और ये लोग सोचना क्या पड़ेगा, सरकार में तो यही लोग हैं, बिना सोचे समझे कितना फैसला ले आए। निर्णय तो इन्हीं को करना है। संविधान विरोधी काम, लोकतांत्रिक विरोधी काम सब तो कर ही रहे हैं। ऐसा ऐसा कानून हटाया जा रहा है, लाया जा रहा है, जिससे देश का भला नहीं, नुकसान हो रहा है। तो ये लोग अपना सोचते रहे क्या है, लेकिन अभी तो सबसे पहले ये महत्वपूर्ण था।